Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो के अंदर। बात करेंगे कुछ लेटेस्ट एंड कुछ important cryptocurrency news and updates के बारे में। सारी अपडेट कवर करेंगे, लेकिन उससे पहले मार्केट की क्या सिचुएशन चल रही है, तो एक हरा भरा मार्केट हमको फिर से देखने को मिल रहा है। बिटकॉइन 24,000 डॉलर तक आया, फिर से 22,600 तक चला गया था, लेकिन आज जो सीपीआई नंबर्स आए हैं वो जो एक्सपेक्टेड थे 8.7% उससे भी कम आए हैं। ठीक है, अगर 8.7% आते तो रिलीफ मिलता, लेकिन उससे भी नीचे आया है। 8.5% का जो है सीपीआई डेटा आया है, जिसका अपडेट हमने आपको टेलीग्राम पे कर दिया था। अगर आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सब अपडेट आपको वहाँ पे मिलते मिलते रहते हैं। तो एक जो रिलीफ है यहाँ पे मिला, और जैसे ही ये डेटा आया, जैसे ही ये इन्फ्लेशन का नंबर आया, बिटकॉइन ने छलांग लगा दी और सिर्फ 27-28 मिनट्स के अराउंड जो है बिटकॉइन 23,000 से 24,000 डॉलर पे पहुंच गया। अभी करंटली बिटकॉइन 24,000 डॉलर पे ट्रेड कर रहा है। बीएनबी कॉइन 333, 333 डॉलर पे बीएनबी कॉइन ट्रेड कर रहा है। इथीरियम की बात कर लें 1840 डॉलर, 1800 डॉलर को भी क्रॉस कर चुका है। काफ़ी अच्छी रफ्तार बिटकॉइन ने पकड़ी। अगर हम बिटकॉइन का चार्ट देख लें, पिछले कुछ घंटे का भी देख लें, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे बिटकॉइन ने सीधा सीधा जो है 22,600 तक ये मॉर्निंग में चला गया था, ठीक है, और वहाँ से जो सीधी रफ्तार आई है बिटकॉइन की वो आई है यहाँ पे 24,000 पे सीधा। अगर आप देखेंगे ये चार्ट था जो इवनिंग में जैसे ही वो डेटा आया तो बिटकॉइन के जो लेवल थे सीधा सीधा 24,000 डॉलर पे चले गए। 23,000 से लेके सीधा सीधा 24,178 सिर्फ 28 मिनट्स के अंदर। This is the power of bitcoin and cryptocurrency. एक इन्फ्लेशन कम होता हुआ दिखा, रिलीफ मिला, ठीक है, और इन्फ्लेशन कम हुआ है तो बिटकॉइन का यहाँ पे क्योंकि रिलीफ मिला है तो मार्केट ऊपर जाना ही था। और अगर इन्फ्लेशन का डेटा जो पिछली बार 9.1% आया था उससे भी ऊपर आता या 9.1% आता तो फिर जो सिचुएशन है वो डंप वाली भी हो सकती थी, लेकिन अच्छा नंबर आया है इसीलिए आज बिटकॉइन को आप देख रहे हो। लेकिन अभी भी बिटकॉइन का 24,600 का जो लेवल है वो ब्रेक करना बहुत ज़रूरी है। जब तक ये लेवल नहीं तोड़ेगा बिटकॉइन 25 पे नहीं दिख सकता हमको, उसके बाद 27, 28 की रेंज भी दिख सकती है। लेकिन बिटकॉइन को पहले भी बिटकॉइन 24,200 पे आके चला गया था नीचे, अभी भी 24,178 का हाई लगा रखा है। अगर 24,600 को क्रॉस करने में कामयाब हो जाता है, सक्सेसफुल हो जाता है बिटकॉइन, तो मार्केट आने वाले टाइम में 25 से लेके 28 तक की बिटकॉइन की रेंज हमको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये कुछ करंट सिचुएशन है, मार्केट एक अच्छी सिचुएशन में हमको दिख रहा है, बिटकॉइन अच्छी सिचुएशन में आ गया है।
तो शुरुआत करेंगे shiba inu की फ्रेश अपडेट से। Shiba Inu BitPay card holder can now enjoy up to 15% cashback reward. तो अगर हम shiba inu की बात करें तो BitPay के जो कार्ड होल्डर्स हैं, BitPay के साथ यहाँ पे ऑलरेडी BitPay ने Support ऐड किया हुआ है, तो BitPay के जितने कार्ड होल्डर्स हैं, ठीक है, BitPay users will earn up to 15% cashback reward when they make purchase with their prepaid card using SHIB. तो काफ़ी अच्छा अपडेट है कि BitPay कार्ड होल्डर जब भी shiba inu से पेमेंट करेंगे, shiba inu से कुछ भी परचेज करेंगे, कोई ट्रांजैक्शन करेंगे, तो उनको 15% का जो है कैशबैक रिवॉर्ड मिलेगा। एक बहुत बड़ा नंबर होता है 15%, ठीक है। और cashback reward when they purchase goods from participating retailer using the prepaid card. और ये तोहफा दिया है BitPay ने, और BitPay के अंदर ऑलरेडी काफ़ी cryptocurrencies का Support ऐड है, बिटकॉइन है, Shiba Inu, Dogecoin, Ethereum, Ripple, Bitcoin Cash, ठीक है। और काफ़ी अच्छी बात है कि जितने भी कार्ड होल्डर हैं shiba inu से कुछ परचेज करते हैं या पेमेंट करते हैं तो 15% का कैशबैक मिलेगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है हॉटबिट को लेके। हॉटबिट ने यहाँ पे जो है अगर आप देखेंगे अनाउंसमेंट किया है और काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे कि हॉटबिट का जो है यहाँ पे सस्पेंड हो चुका है सब कुछ। मतलब अगर आप देखेंगे announcement on the suspension of Hotbit website service, तो यहाँ पे जो है हॉटबिट ने एकदम से जो है यहाँ पे we regret to inform that you that Hotbit will have to suspend trading, deposit, withdrawal and funding functions and the exact time of resumption can not be determined at the moment. और ये कब तक यहाँ पे अगर आप देखेंगे पूरा यहाँ पे ट्रेडिंग डिसेबल कर दी है, डिपॉजिट डिसेबल है, विड्रॉल डिसेबल डिसेबल है और सस्पेंड कर दिया है टर्म। और ये कब तक किया है ये भी यहाँ पे कोई टाइमिंग्स नहीं है हॉटबिट। और जहाँ तक चीज़ें देखें, the reason is that a former Hotbit management employee who left Hotbit in April this year was involved in a project last year और that law enforcement authority now think is suspected of violating criminal laws. तो यहाँ पे एक सबसे बड़ा जो रीज़न दिया है वो भी आपको देखना चाहिए कि फॉर्मर जो यहाँ पे एक हॉटबिट मैनेजमेंट एम्प्लॉय हैं वो वो लेफ्ट हॉटबिट, इन्होंने अप्रैल में ही हॉटबिट को छोड़ दिया था और year was involve in a project, एक प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट में भी इन्वॉल्व थे। और यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं जो वायोलेट किया गया है क्रिमिनल लॉज को, उसको लेके भी यहाँ पे सस्पेक्ट बताया जा रहा है इनको। और उसी का एक रीज़न है कि लॉ इन्फोर्समेंट कहीं ना कहीं इसकी वजह से जो है हॉटबिट ने यहाँ पे पूरा जो है एक्शन हॉटबिट के ऊपर कहीं ना कहीं हमको देखने को मिल रहा है। तो रीज़न एकदम अगर आप देखेंगे यहाँ पे क्लियर रीज़न दिया हुआ है और यहाँ पे कोई मार्केट सिचुएशन को लेके या हॉटबिट कुछ यहाँ पे हैक हो गया या कुछ ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जो रीज़न है क्लियर रीज़न आपको दिया हुआ है यहाँ पे। अब देखते हैं हॉटबिट कब तक यहाँ पे विड्रॉल, ये जो ट्रेडिंग डिपॉजिट है इनको कब तक स्टार्ट करते हैं।
इसकी जो अपडेट रहेगी आपको Telegram Channel पे मिलती रहेगी। ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप ज्वाइन ज़रूर कर लेना। और ये अपडेट है Binance की तरफ से। Binance की तरफ से shiba inu के जो शिबेरियम को लेके यहाँ पे एक आर्टिकल है, Shib layer two solution Shibarium to go live very soon. और यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ पे according to the Unification Foundation the Shibarium public testnet a layer two solution for Shiba Inu will be released very soon. तो ये ये चीज़ Binance की तरफ से भी कहीं ना कहीं कंफर्मेशन आया है, ठीक है। और Binance की तरफ से इस तरह के कंफर्मेशन आना वो एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है, क्योंकि नंबर वन एक्सचेंज है। और अब कहीं ना कहीं जो है शिबेरियम जल्दी ही रिलीज़ हो सकता है, अब ज़्यादा टाइम नहीं है। यहाँ पे पूरी तरह जो टेस्टिंग वेस्टिंग है हो जाने दो, और जैसे ही वो सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा तो अपने टाइम पे जो है शिबेरियम आ जाएगा। और अब ज़्यादा टाइम भी नहीं है लॉन्च होने में। तो आ गए हैं बेबी डॉज कॉइन के ऑफिशियल Twitter पेज पे, और बेबी डॉज को लेके यहाँ पे बेबी डॉज एनएफटीज की तरफ से है एक अपडेट, प्रोग्रेस is perfection और first P to E game in Decentraland. तो बिल्कुल डिसेंट्रलैंड के साथ इनकी पार्टनरशिप ऑलरेडी हो चुकी है, एक मेटावर्स का बड़ा प्रोजेक्ट है डिसेंट्रलैंड, और Petaverse for baby Doge NFTs is now live. तो बेबी डॉज कॉइन की जो पेटावर्स और baby Doge is now live in the Petaverse. और यहाँ पे अगर आप देखेंगे, play to baby Doge NFTs at the first time P to E pet dark in Decentraland, earn free token and unlock some cool NFTs. तो यहाँ पे आप फ्री में जो है आपको टोकन्स भी मिल सकते हैं, आप एनएफटीज़ भी अनलॉक कर सकते हो, और baby Doge NFT holder earn two point five X boosted reward. तो काफ़ी बड़ी अच्छी अपडेट है एनएफटीज़ मेटावर्स को लेके बेबी डॉज को इनके कदम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है यहाँ पे अगर आप देखेंगे प्रो हॉकी प्लेयर हैं और इनकी तरफ से एक ट्वीट आया। अगर आप देखेंगे यहाँ पे बेबी डॉज कॉइन को लेके कल ही ट्वीट आया था, baby Doge absolutely flying today, और कल जो है बेबी डॉज कॉइन फ्लाई कर भी रहा था। ऐसे बड़े बड़े प्लेयर्स के भी ट्वीट और एक बड़े प्लेयर के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप भी हो चुकी है, ठीक है। तो एथलीट के यहाँ पे एक ट्वीट आया और बेबी डॉज कॉइन को लेके, और भी कॉइन्स को लेके ट्वीट हैं, लेकिन बेबी डॉज को लेके भी यहाँ पे ट्वीट आया है। तो आ गए lovely inu के ऑफिशियल Twitter पेज पे। Lovely inu को लेके क्या कुछ अपडेट्स हैं। सबसे पहली अपडेट है good morning New York, Lovely Inu billboard live now at Time Square area New York. Time Square के ऊपर किसी कॉइन का बिलबोर्ड होना वो अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है। हर कॉइन चाहता है कि उनका एक बिलबोर्ड टाइम स्क्वायर के वहाँ पे जो है दिखाया जाए, शो हो, और lovely inu भी टाइम स्क्वायर पे पहुँच गया। अगर आप देखेंगे यहाँ पे, ये आप देखेंगे lovely inu तो बिल्कुल टाइम स्क्वायर पे Lovely Inu पहुंच चुका। नेक्स्ट अपडेट भी Lovely Inu को लेके है। Lovely Inu now on TV ad. TV ads के ऊपर भी कहीं ना कहीं एक वीडियो है इनका जो है, टीवी एड्स के लिए भी Lovely Inu आ रहा है, न्यूयॉर्क भी पहुंच चुका है। इसके अलावा कल होने वाली है लिस्टिंग, एक नई लिस्टिंग होने वाली है लवली फाइनेंस की, Lovely Inu की, और will be listed on Ascend exchange on 11 August। अब बची हैं तीन लिस्टिंग, 13 14 की लिस्टिंग कहाँ कहाँ होती है, ठीक है। अगर कोई बड़ी लिस्टिंग आती है ये दोनों डेट में तो काफ़ी अच्छी बात रहेगी। और 16 की लिस्टिंग कहाँ होती है, कौन सी बड़ी एक्सचेंज निकल के आती है। अभी भी तीन लिस्टिंग बाकी है, अभी भी गेम चेंज हो सकता है। ये तीन लिस्टिंग डिसाइड करेंगी कहाँ लिस्टिंग होने वाली है और क्या इम्पैक्ट अब प्राइस पे चल रहे हैं वो भी देख लेते हैं। तो आगे लवली के चार्ट पे 5% जो है लवली ग्रीन में चल रहा है इस टाइम पे। प्राइस ऑलरेडी बहुत नीचे आ चुका है, 0.6 टाइम 0 46 के लेवल पे आ चुका है। धीरे धीरे लेवल नीचे आते जा रहे हैं। अभी थोड़ा सा ग्रीन में ज़रूर दिख रहा है, लेकिन 0.4 टाइम 0 37 का जो लेवल है इंडियन रुपीज़ में चल रहा है। और प्राइस पिछले सेवन डेज़ के अंदर, एट डेज़ के अंदर काफ़ी गिरे हैं अपने ऑल टाइम हाई से 57% नीचे चल रहा है जो एक अगस्त को इसने लगाया था, ठीक है। अब उस एक अगस्त वाले ऑल टाइम हाई को लवली ब्रेक करता है या नहीं करता है 16 अगस्त लिस्टिंग होने के बाद, मतलब ये जो लिस्टिंग होने वाली है, क्या ये लवली का जो हाई है जो नया बना है, क्या नया हाई फिर से बनाएगा या नहीं बनाएगा, क्या अब जो नया हाई बनेगा उसको लगने वाला है टाइम, ये चीज़ें सभी डिपेंड करती हैं आने वाले टाइम में। लवली के एक्शन भी क्या होंगे, लवली क्या कुछ करता है, रोड मैप क्या है, ठीक है। लिस्टिंग का सफ़र तो ख़त्म हो जाएगा 16 तक, उसके बाद लवली का क्या होगा ये लवली को डिसाइड करना है। अभी फ़िलहाल सिचुएशन अच्छी है और तीन लिस्टिंग का जो वेट है, 16 अगस्त की लिस्टिंग कहाँ होती है आ, ये भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप लवली को ख़रीद रहे हैं तो सबसे पहले आप रिसर्च करें, इस टाइम पे डिप में मिल रहा है और भी डिप में जा सकता है लवली, नो डाउट इतना प्राइस पंप भी हुआ है तो डिप में जा सकता है, आप वेट भी कर सकते हैं। लेकिन 16 अगस्त की लिस्टिंग कहाँ होती है ये भी ज़रूर देखना ज़रूरी है और लेने से पहले लवली को अपनी रिसर्च आप ज़रूर करें। कोई भी कॉइन खरीद रहे हैं मार्केट में आप रिसर्च ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। इस टाइम पे ये एक्शन चल रहे हैं Lovely Inu coin के। तो इस टाइम पे कॉइन गीको के ऊपर एक कॉइन यहाँ पे ट्रेंड कर रहा है जिसका नाम है यूएफओ गेमिंग। 334 पे इसकी रैंक आती है और 14% की रफ्तार इसने फिर से पकड़ ली है एकदम से। जो है अगर आप देखेंगे स्पाइक इसके अंदर देखने को मिल रहा है। और पिछले कुछ टाइम से अगर आप 30 दिन का भी चार्ट देख लें, 60 डेज़ का भी देख लें, पिछले एक डेढ़ महीने में ये 160% का प्रॉफिट दे चुका है अपने होल्डर्स को, ठीक है। जिन लोगों ने भी डिप के अंदर यूएफओ गेमिंग को बाय किया, 0.5 टाइम 03 की ज़ीरो चल रही है 30 की सीरीज़, और 0.3 टाइम 0 24 के लेवल चल रहे हैं इंडियन रुपीज़ में। अब अपने ऑल टाइम हाई से देखें तो 94% अभी भी नीचे है जो 25 नवंबर को इसने बनाया है, लेकिन इस टाइम पे ट्रेंड कर रहा है, कहीं ना कहीं एक अच्छी बात है।
यूएफओ गेमिंग के लिए, और 781% का रिटर्न दे चुका है ये अपने ऑल टाइम लो से, जो इसने 20 जुलाई 2021 को हिट किया था, ठीक है, वहाँ से भी 700% का प्रॉफिट दे चुका है। अभी भी ग्रीन में चल रहा है यूएफओ गेमिंग। तो नेक्स्ट कॉइन की बात करें तो वो है बॉली कॉइन। बॉली कॉइन आपको ज़रूर याद होगा, सलमान खान ने जो है बॉली कॉइन को लॉन्च किया था, उन्होंने बॉली कॉइन को लॉन्च किया था और उसके साथ साथ गारी टोकन को भी लॉन्च किया था। तो अगर आप देखेंगे बॉली कॉइन के क्या कुछ हाल चल रहे हैं, यहाँ पे हम कोई जो है प्रमोशन नहीं कर रहे हैं बॉली कॉइन का, और 0.03 डॉलर पे जो है इस टाइम पे चल रहा है, टू रुपीज़ का चल रहा है इस टाइम पे बॉली कॉइन। हम आपको यहाँ पे बस एक चीज़ बताना चाहते हैं, कोई भी कितनी बड़ी सेलिब्रिटी ही क्यों ना हो, ठीक है, आप कॉइन की ग्रोथ देखेंगे बिल्कुल भी नहीं है, ना मात्र कॉइन ग्रोथ है कॉइन की, और 25% ही अपने ऑल टाइम लो से ऊपर चल रहा है। पिछले साल आया था मार्केट में, और सलमान खान खुद उन्होंने बॉली कॉइन को यहाँ पे लॉन्च किया, इसका एयर ड्रॉप भी आया, लोगों ने बॉली कॉइन को उस टाइम पे ख़रीदा भी, लेकिन अभी भी अपने ऑल टाइम हाई से 86% नीचे चल रहा है। मार्केट डाउन है, मैं समझता हूँ मार्केट डाउन से चल रहा है, लेकिन ग्रोथ नहीं है कॉइन के अंदर। तो कभी भी कोई बड़ी सेलिब्रिटी लॉन्च कर रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि कॉइन ऊपर ही जाएगा। गारी टोकन का आपने हाल देखा, अभी पिछले कुछ महीने में क्या कुछ हाल हुआ था, सात रुपये तक चला गया था, साठ रुपये से, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, कॉइन अपने दम पे चलते हैं, ठीक है, जो काम करेगा, जो जिसके अंदर डेवलपमेंट्स होंगी वो अपने दम पे चलेगा। प्रमोट करने से या फिर कोई बड़ी सेलिब्रिटी लॉन्च कर रही है तो उससे कॉइन नहीं चलता है मार्केट के अंदर, ठीक है। तो इस चीज़ को आप हमेशा याद रखें और समझें, ठीक है। तो ये बॉली कॉइन के हाल चल रहे हैं इस टाइम पे। लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें तो वो है क्रिप्टो मार्केट को लेके। जैसे ही शाम को 6 बजे आज जो है सीपीआई नंबर आए, यूएस के डेटा आया, 8.5% एक रिलीफ मिला हमको। वैसे ही क्रिप्टो मार्केट के अंदर सिर्फ एक घंटे के अंदर 50 बिलियन डॉलर मार्केट के अंदर आ गया, as CPI data comes in lower than expected. तो जितना आना चाहिए था उससे भी कम आया और 50 बिलियन डॉलर तैयार था मार्केट में आने के लिए। वेट हो रहा था सीपीआई नंबर्स का, और जैसे ही सीपीआई नंबर्स आए तो after the consumer price index CPI और inflation figures for July came in more favourable than expected, और cryptocurrency market quickly responded by adding more than 50 billion dollar to its market capitalization in just one hour. ये है क्रिप्टो मार्केट की पावर, और 1.142 ट्रिलियन डॉलर पे आ चुके हैं हम फिर से। और मार्केट के अंदर 50 बिलियन डॉलर एक घंटे में आना बहुत बड़ा नंबर है। 1 बिलियन डॉलर भी अगर आप देखेंगे Seven to eight thousand crore rupees होता है, ठीक है। इस टाइम पे इतना पैसा आ गया और छः बजते ही जैसे ये नंबर आया बिटकॉइन ने सीधा एक स्पाइक पकड़ा और 30 मिनट के अंदर बिटकॉइन 23 से 24 पे चला गया। अब ज़रूरी है बिटकॉइन का 24,600 का लेवल ब्रेक करना, तो उसको ब्रेक कर पाता या नहीं कर पाता ये देखना बहुत ज़रूरी है। और आपको क्या लगता है ब्रेक करेगा या नहीं करेगा और कहाँ तक जा सकता है ब्रेक करने के बाद, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यही कुछ cryptocurrency news एंड अपडेट्स थी। आई होप इस वीडियो में आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे। वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर सकते हो, वहाँ भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिलते रहते हैं। और किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले रिसर्च ज़रूर करें। क्रिप्टो मार्केट एक रिस्की मार्केट है, यहाँ पे आपको प्रॉफिट और लॉस दोनों हो सकते हैं, तो हमेशा अपनी रिसर्च करें। आज की इस वीडियो के अंदर फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।